लाइफ में उतार चढ़ाव आना स्वाभाविक है और ये हर एक इंसान की लाइफ में आता है, चाहे वो कितना ही सफल इंसान हो। सुख के बाद दुख और दुख के बाद सुख, ये क्रम इंसान की ज़िंदगी में चलता ही रहता है। हर एक इंसान चाहता यही है कि उसकी ज़िंदगी में सुख ही सुख रहे, दुखों का नामो निशान तक ना हो। लेकिन जब ऐसा रहा तो इंसान को दुख का एहसास ही कैसे होगा? जब दिन के बाद रात, रात के बाद दिन और फिर दिन के बाद रात, ये जिस प्रकार से प्रकृति का नियम है, वैसे ही खुशी और गम का भी नियम है। अच्छे और बुरे वक्त का भी यही नियम है। अगर आज हमारे ऊपर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा है तो हम अपने विवेक और धैर्य से काम लेंगे तो कल को हमारी ज़िंदगी खुशियों से भरी होगी। ऐसे लोग जो आज को ही भविष्य समझ लेते हैं, वो अपने लाइफ का यहाँ पर ही पुलिस स्टॉप लगा लेते हैं। वो ये नहीं समझते कि वक्त हमेशा बदलता रहता है। जो आज है वो कल नहीं रहेगा और हम चाहेंगे तो ये इसको बदलेंगे ज़रूर, क्योंकि बदलाव प्रकृति का नियम है। मैं यहाँ पर उन स्टूडेंट की बात कर रहा हूँ जो सीबीएसई के टेंथ और ट्वेल्थ के अपने रिजल्ट से परेशान हैं और जिस प्रकार से आप इस आर्टिकल में देख रहे हैं, दो स्टूडेंट ने तो सुसाइड ही कर लिया है। टेंथ की एग्जाम में 76 मार्क्स लाने वाले पटौदी हरियाणा के स्टूडेंट ने और ट्वेल्थ में पालम विहार दिल्ली की रहने वाली एक लड़की ने बानवे परसेंट मार्क्स लाने के बाद भी सुसाइड कर लिया। बताता जा रहा है कि ये अपने इस रिजल्ट से खुश नहीं थे। जो स्टूडेंट ऐसा कदम उठाते हैं, इनको इस बात का जरा भी एहसास नहीं होता है कि आज हमारे मार्क्स अपने इच्छा अनुसार नहीं आए, मगर आने वाले समय में इससे भी बेहतर हो सकता है। अगर आप भी टेंथ और ट्वेल्थ के मार्क्स आपके भी कम हैं या फिर आपकी मेहनत के अनुसार नहीं आए तो आपको जरा भी विचलित होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये सारे क्वालिफाइंग एग्जाम हैं। अभी तो आपको एंट्रेंस एग्जाम में आगे तैयारी करनी है। टेंथ और ट्वेल्थ के मार्क्स कभी भी मैटर नहीं करते हैं। अभी तो आईआईटी से भी ट्वेल्थ का परसेंटेज क्राइटेरिया हटा दिया है और अगर आप नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ट्वेल्थ में 50% गेन करने वाला स्टूडेंट भी अच्छी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में एडमिशन ले सकता है। ऐसे मेरे पास बहुत से एग्जाम्पल हैं जो ट्वेल्थ में 62% मार्क्स वाले स्टूडेंट को भी एडमिशन मौलाना आज़ाद में मिला है। मेरे पास एक ऐसा एग्जाम्पल भी है कि ट्वेल्थ क्लास में सप्लीमेंट्री से पास हुई लड़की आज एक आरएएस अधिकारी है। मेरा इस वीडियो के ज़रिए आप लोगों को यही संदेश देना है कि टेंथ और ट्वेल्थ के रिजल्ट से आप ज़रा भी विचलित मत हो। आगे समय बदलेगा, आप अभी लगन और मेहनत से स्टडी करोगे तो एक दिन अवश्य ही डॉक्टर, इंजीनियर और आईएएस अधिकारी बनोगे।
दोस्तों, मेरी एक बात याद रखना, अगर आप किसी काम में फेल होते हैं तो कोई बात नहीं है, फिर से प्रयास करो। चींटी जब बार बार दीवार पर चढ़कर फिसलती रहती है फिर भी वो सफल होती है, तो हमें भी कोशिश करनी है। किसी भी बात से हताश होकर सुसाइड करना किसी भी समस्या का सॉल्यूशन नहीं है। ये लोग अपने खुद को तो समाप्त कर ही लेते हैं, मगर अपने पेरेंट्स की ज़िंदगी को भी बर्बाद कर देते हैं। कभी किसी ने सोचा होगा कि उनके पेरेंट्स कितने सपने सजे होंगे उनको लेकर। पेरेंट्स पूरी ज़िंदगी एक जिंदा लाश बनकर जीवन यापन करते हैं ऐसी परिस्थिति आने पर। ऐसे स्टूडेंट खुद की लाइफ तो समाप्त कर ही लेते हैं, लेकिन जिन्होंने उनको जन्म दिया है उनको एक ऐसा दर्द दे जाते हैं जो उनको न तो जीने देता है और न ही मरने देता है। तो दोस्तों, हर एक परेशानी से लड़ने की हिम्मत रखो। जिंदगी के किसी भी मोड़ पर अगर आप फेल हो जाते हैं तो अवसर यहीं खत्म नहीं हुए, आगे और बहुत ऐसे अवसर आएंगे जो आपकी ज़िंदगी को आबाद कर देंगे। मेरी एक बात याद रखना, हर सफल इंसान के पीछे एक फेल्योर की कहानी जरूर होती है। आपको इस दुनिया को अभी ये दिखाना है कि मैं भी एक सक्सेसफुल इंसान हूँ और मैं सब कुछ कर सकता हूँ। मेरे अंदर इतनी हिम्मत है कि मैं हर परिस्थिति का, का सामना करते हुए मेरे माता-पिता का नाम रोशन करूँगा। तो दोस्तों, इसी आशा और विश्वास के साथ में मैं आपसे लेता हूँ विदा। नई अपडेट नए वीडियो के साथ आपसे फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, खुश रहो, आबाद रहो। धन्यवाद।